हे गाईज, वेलकम बैक टो नॉलिज आजे हंटर्स, आई होग आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाही भी शांदार चल रही होगी आपको तो पता ही है कि हमारा updated material जो है वो आचुका है और उसके already हम five parts complete कर चुके हैं आज हमारा six parts है जिसमें हम social issues को पढ़ेंगे तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि सबसे पहले हमारा social issues क्या है, कौन से आप मुद्दा है जो हम पढ़ने वाले हैं तो सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं women in workforce कि workforce में जो हमारे women है उनके क्या हालात है उसको आज हम देखेंगे वही क्यों आखिर हम यह पढ़ने लगी, आखिर क्यों आज हमें यह याद आया कि चलो देखते है कि women जो है हमारी उनका workforce में क्या position है क्यों आखिरे news क्यों रही तो news यह इसलिए है क्योंकि हमारी president ने अभी एक speech दी जब उन्होंने recently जो speech दी है हमारी president ने तब उन्होंने बताया कि जो women है उनका participation बहुत ही low रहता है workforce में और इसी बजह से हमारी country का overall development नहीं हो पा रहा है तो मतलग क्या है कि हमारी president ने बताया कि जब तक हमारी जो workforce है उसमें हमारी women उनका participation ज्यादा से ज्यादा नहीं होगा हम तरक्की नहीं कर पाएंगे तरक्की के लिए चाहिए कि women का participation भी होना चाहिए अब जो हमारा fifth labor force survey हुआ था इसमें क्या बाते सामने आई तो इन्होंने बताया है कि जो female labor force participation rate है वो सिर्फ 32.8% रहा जो की काफी कम है आधा भी नहीं है 50% भी नहीं है 50% से भी बहुत कम है female labor force participation rate worker population ratio जो है वीमन का वो सिर्फ और सिर्फ 31.7% है वहीपर अगर हम मैन की बात करें तो 73.8% है तो काफी जादा यहाँ पर भी difference देखने को मिल रहा है unemployment rate की बात करें वीमन की तो सिर्फ 3.3% ही unemployment rate है अगर हम बात करते हैं कि जो वीमन का participation है work force में वो तो बड़ा है ठीक है अगर हम पिछले labor force survey जो हमारा हुआ है उससे compare करें तो हाँ कुछ तो improvement हुआ है participation तो बड़ा है बट क्या उतना बढ़ गया जतना में चाहिए था नहीं उतना तो नहीं बड़ा है अभी हमें बहुत ही ज़्यादा मेनद करने की जरूरत है बहुत ही ज़्यादा improvement की जरूरत है अच्छा अब बात करते हैं वीमन in white and blue collar jobs ठीक है कौन सी बात कर रहे हैं कि वीमन जो है उनका white और blue collar job में उनकी क्या position है बट इसको जानने से पहले आ इसा नहीं है चलो देखते हैं कि आखिर white blue और pink collar jobs कौन सी होती है तो white collar jobs में क्या होती है जिसमें बहुत ही ज्यादा salary मिल रही है बहुत ही ज्यादा skill है ठीक है ऐसी jobs होती है white collar job मतलब कि highly payable ठीक है बहुत ही ज्यादा payment उसमें मिलता है और skill भी बहुत चाहिए होती है पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर women underrepresented है क्योंकि बीमन जो है वो science, tech, engineering, math, law, medicine इसमें काम तो कर रही है और बहुत अच्छे च्छे काम कर रहे है तरकी हो रहे है बट उतना ज्यादा नहीं जितना मैन कर पा रहे है तो अभी भी हमें मैनत करने की जरूरत है लेकर अगर हम बात करें IT की अगर हम बात करें WPO की तो बहां पर women का जो participation है वो improved हुआ है अच्छा white color job समझ में आई अब बात करते हैं blue color job की तो इस sector को dominate किया है man ने क्यों क्योंकि blue color job में क्या होता है manual labor करनी परती है ठीक है बहुत ज्यादा मेहनत का काम होता है stamina ज्यादा चाहिए होता ह कुछ muscle power भी चाहिए होती है बट यहां पर हम जानते हैं कि हमारी इंडिया की अगर बात करें तो आदेस ज्यादा women तो अनिमिक है उनमें तो खून की कमी है उनमें iron की कमी है खून की कमी है तो जब उनमें strength है ही नहीं इतनी health है ही नहीं health में ही उनकी issues है तो कैसे वो काम करे इनकी कभी मिल रही है उन्हें nutrition इतना है नहीं तो nutrition इनके body में नहीं है ठीक है उनकी body में खून ही नहीं है तो आगे कैसे काम करें ठीक है तो stamina वाले काम है जो strength वाले काम है उसे वो underrepresented है अब यह जो blue collar job है इसके अगर हम कुछ example देखे तो जैसे construction work हो गया ठीक है या फिर plumber का काम है farmer का काम है और अगर हम देखे तो farmer तो भाईया बहुत ही जादा वीमन ऐसी है जो खेतों में काम कर रही है बट अगर हम बात करें रिप्जेंटेशन की तो हां वो अभी अंडर represented हैं अब बात करते हैं पिंक कॉलर जॉब्स की, तो पिंक कॉलर जॉब्स को डॉमिनेट किया है वीमन ने, ठीक है, अब यहाँ पर कैसी जॉब्स है, यहाँ पर जॉब्स जैसे टीचिंग की, जैसे रिटेल वर्किंग की, secretary हो गई है, nanny हो गई है, receptionist हो गई है तो ऐसी job से यहाँ पर जाये तर हम वीमन काम करते हुए दिखे जाएंगी लेकिन यहाँ पर wages की बात करें तो wages भी कम है अगर representation अच्छा है तो wages कम है तो क्या फाइदा हुआ अच्छा और बात करते हैं, अब हम बात करते हैं कि हमने देखा कि workforce में जो वीमन हैं, उनको promote करने की जरूरत है क्योंकि वो अभी भी पीछे है, उनका representation कम है तो अब जब कम है representation तो क्या चाहिए? तो हमें चाहिए कि उनका representation बढ़ाएं, उसके लिए चाहिए कि हम कुछ initiative लेकर आएं सबसे पहले labor code की ही बात कर लेते हैं तो code आया है social security पर 2020 में, ठीके जिसमें बताया है कि वारा week से 26 week तक की maternity leave मिलेगी, किसको? वीमन को, ठीके? In case of pregnancy or giving the word to the child, उनको क्या मिलेगा? कि वारा week से 26 week तक की maternity leave मिलेगी और इसमें payment भी होगा ठीके code on occupational safety, health, working condition की अगर हम बात करें तो यहाँ पर वीमन को काम करने की जादत दी गई है रात में भी code on wages 2019 की बात करें तो बताये गया है कि हम gender के basis पर कोई भी discrimination नहीं करेंगे अगर हम बात करते हैं अपने दूसरे topic की skill providing ठीक है? कई सारे काम ऐसे होते हैं जिसमे skill चाहिए होती है बट हमारी वीमन के पास में skill ही नहीं है काम करना तो चाहते हैं बट काम करना आता ही नहीं तो काम कैसे करेंगी तो हमने क्या किया? हमने उनको काम करना सिखा दिया जैसे कि हमने उनको industrial training institutions में क्या किया है? उनको training provide किये skill institutions बनाए है national vocational training institutions बनाए है regional vocational training institutions भी बनाए है अब कई बार हम ऐसे issues को face करते हैं कि हम देखते हैं कि women बहुत ही talented तो है उनको बहुत अच्छा काम भी आ रहा है वो काम कर रहे है बट कभी-कभी ऐसा होता है कि safety measures ना होने की वज़े से उनको काम छोड़ना पड़ता है कई बार ऐसा होता है बहुत सारी talented women ऐसी होती है जो safety ना मिल पाने के कारण घर में बैट जाती है क्योंकि वो safe जो है feel नहीं कर पाती है अपनी work space में तो आप ऐसा ना हो अगर वो talented हैं उनके अंदर skill है और वो काम करना चाहती है तो आराम से काम कर सके और safety के tension उनको ना हो इसलिए हमने कई सारे safety measures भी provide किये यह sexual harassment of women at workplace prevention and provision and redressal act 2013 में हम लेकर आए है इसके अंदर उनको safety के सारे measures provide किये गए अच्छा इसी के साथ साथ एक mission सकती भी लेकर आए है अब जो mission सकती है इसमें women की safety security empowerment के लिए यह हम mission सकती लेकर आए है इसको launch किया है 2021-22 में तो यह तो बात की हमने women in workplace में अब हमारा जो next topic है that is gender budgeting बजट हम बनाते हैं ठीक है बजट हमारे साल में आता भी है और घर में भी बजट बनते हैं school में बजट बनते हैं college में बजट बनते हैं अब आप यह बता बजट कब आता है ठीक है कौन सी date को आता है और कौन उसको represent करता है present कौन करता है ओके तो बजट जो है बो तो बनता है बजट में क्या करते हैं हम देखते हैं expenditure कितना होगा income कितनी होगी कहा कहा से हमको income हो जाएगी ये सारे चीज़ें हम देखते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ बजटिंग की बात नहीं किय गई है, यहाँ पर बात की गई है जेंडर बजटिंग की, तो अब ये जेंडर बजटिंग क्या होता है, क्यों नुज में है चलो जानते हैं तो अभी हुआ यह है कि Union Budget 2023 ठीक है बहाँ पर gender budgeting का काफी जादा यूज किया गया है बताया गया है कि भीमन को अगर empower करना है तो इसके लिए जेंडर budgeting करना काफी जादा ज़रूरी है तो gender budgeting पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है government ने माना है कि हाँ नारी शक्ति की importance बहुत ही ज़्यादा है अगर हमारी इंडिया को क्या करना है इंडिया को और ज़्यादा उचाईयों लेकर जाना है तो हमें चाहिए कि नारी शक्ती पर की importance को समझें ठीक है नारी शक्ती कितनी ज़्यादा जरूरी है इसको समझना जरूरी था और हमारी सरकार अब यह समझ चुकी है सरकार का focus है कि हम inclusive development करें जिसमें शर्प्त रिसी जो है शर्प्त रिसी क्या है seven principles है ठीक है शर्प्त रिसी क्या है seven principles जिसमें focus किया जाएगा और उसको सब्त रिसी को मानते हुए हम inclusive development करेंगे अब जो जेंडर बजट जो estimated है उसमें बताया क्या है कि 4.96% जितना भी expenditure total होगा उसका 4.96% कितना क्या जाएगा जेंडर बजटिंग की जाएगी ओके अब आप कहेंगे कि मैं जेंडर बजटिंग आप बता रहे हैं जेंडर बजटिंग के आप बारे में बता रहे हो कि यह इतनी important है बट आखिर यह होता क्या है हमें तो यही नहीं पता कि जेंडर बजटिंग क्या होता है तो पहले तो यही समझाए चलो हम इसको ही समझते है कि आखिर जेंडर बजटिंग क्या होता है तो इसका मतलब है कि government के जो budget है वो क्या करेंगे government के budget देखेंगे कि जो particular हमारा कोई भी scheme है इसका इंपक्ट जेन्डर के बाइस इस पर किस पर कितना पड़ेगा ? थिक है ? मेल के लिए वो कितना बेनफिट होगा उसका और फीमेल के लिए कितना ? तो differential impacts की बात की गई है gender differential impacts की बात की गई है कि कोई भी अगर हम initiative लेते हैं अपने budget में तो उसका किस gender पर क्या असर पड़ेगा ठीक है इसमें हम ensure करते हैं कि gender commitments हूँ ठीक है budgetary commitments की को हम क्या कर रहे है budgetary commitments को जोड रहे हैं gender commitments के साथ में जैसे कि हमने हमने सोचा कि हम क्या करेंगे कि एक लाख रुपए education पर खर्च करेंगे ठीक है यह हमने budget में अभी तक पास किया था यह था पहले वाला budget अब जो है अगर हम gender budgeting करेंगे तहुँ क्या कहेंगे हम कहेंगे कि 1 लाख रुपए हम कर्च करेंगे education पर बट क्योंकि और 40% खर्च करेंगे boys पर क्योंकि boys की education अथी चल रही है उनकी families को support कर रहे हैं बट girls के education ज्यादा important है क्योंकि उनकी families को support नहीं कर रहे हैं ऐसा suppose करो ठीक है ऐसा example है तो क्या है कि हमने क्या कि allocation तो किया budget का but gender specific कर दिया अब इसमें क्या है कि हम कोई accounting नहीं कर रहे हैं बट यहाँ पर यह पूरी process है जिसमें हम gender perspective को रखेंगे कोई भी formula कोई भी policy कोई भी program कोई भी plan बनाएंगे तो हम ध्यान रखेंगे कि यह जो program है इसका impact जो है male पर कितना पड़ेगा female पर कितना पड़ेगा particular gender पर कितना इसका impact पड़ेगा यह हम ध्यान में रखेंगे अब ही बात करें तो इंडिया का जो gender budget है वो five key ministries पर concentrate करता है जैसे rural development ठीक है यह जो भी अपने plans लेकर आते हैं ही gender specific लेकर आते है women and child development हो गया agriculture, health and family welfare and education साथ ही साथ में जो range है जितना भी expenditure होगा ठीक है वो जितना भी GDP है हमारी उसके एक percent से भी कम इसका expenditure जो है gender specific होता है अब हम बात करें कि शब्तरिषी क्या है अब आपने बोला मैम कि सब्तरिषी जो होता है उस पर ही हम क्या कर रहे है inclusive development करने कोशिश कर रहे है पट सब्तरिषी है क्या ये भी तो समझा चलो समझते हैं शब्तरिशी हमारी 7 priorities है हमारी जो budget आया है इसमें 7 priorities को set किया गया है वही हमारी सब्तरिशी है ठीक है और यह सब्तरिशी अम्रतकाल के लिए है अच्छा इसमें क्या है सबसे पहले हम inclusive development की बात करेंगे यह हमारी priority है फिर है last email तक पहुचना चाहते हैं infrastructure and investment पर काम करने कोशिश कर रहे है अपने जो potential है इसको हम अपना potential का use करना चाहते हैं potential तो बहुत है बट हम इसका use नहीं कर पा रहे है तो यह use करेंगे तिके green growth करेंगे youth power पर ध्यान देंगे और financial sector पर भी ध्यान देंगे अब इंडिया में gender budgeting कब से start हुई क्यों हुई कैसे हुई यह सब भी देख लेते हैं time line देख लेते हैं although यह question नहीं आने बाला but देख लेते हैं क्योंकि पता नहीं यह कुछ भी हो सकता है uncertain रहता है हमारा तो 1992 से ही start होगी थी gender budgeting ठीक है 8-5-year plan में हमने पहली बार highlight किया था कि हमें ensure करना पड़े था जो funds का flow हो रहा है वो general developmental sector से वीमन की तरफ भी होना चाहिए वीमन पर ध्यान देना ने शुरू किया 1997 में 9-5-year plan आया तो हमने वीमन component plan को भी adopt किया 2003 की बात करें तो ministry of finance बनाई गई थी ने ministry of finance ने एक expert group बनाया और उस expert group ने कुछ recommendations दी थी कि हमको क्या करना है हमको female पर भी ध्यान देना है 2005 से 6 की बात करें जेंडर बस्टिंग को introduce कर ही दिया गया अभी तक सिर्फ female को importance देनी ये बात चल ले थी बट फिर क्या हुआ कि कहा गया कि नहीं हमको क्या करना है सीधे gender बस्टिंग की करनी चाहिए talking about our next topic next topic है PBTG के बारे में अभी PBTG कौन है इनको हम बोलते हैं particularly vulnerable tribal groups होते हैं चलो tribal groups ने तो है क्यों न्यूज में है बात तो ये है तो न्यूज में ये इसलिए है क्योंकि 2023-24 का जो हमारा budget आया उसमें प्रधान मंत्री PBTG development mission को announce किया गया है तो एक नया mission announce हो चुका है नाम है उसका प्रधान मंत्री PBTG development mission ठीक है और ये क्या करेगा इस group की जो भी हमारा PBTG है इसकी socio-economic development पर हम यह आपर ध्यान देंगे अगर हम बात करें जो हमारा particularly vulnerable travel groups mission है तो इसके अगर हम बात करें तो इसको launch किया गया है जो अभी हमने शप्त रिशी पड़े थे उसमें हमारा एक शप्त रिशी में एक target था एक priority थी कि हमें reaching the last mile तक का पहुचने की एक priority हमने set की है उसी priority को पूरा करने के लिए हमने ये mission जो है launch किया है लगबग 15,000 करोड रुपीज जो है वो अभी लेवल कराए जाएंगे कि ये mission जो है इसको हम implement कर सकें अगले आने वाले तीन सालों में ठीक है अब इसमें हम करेंगे क्य nutrition देंगे road and telecommunication connection देंगे और एक अथी livelihood भी देने का वादा किया गया है बट आप बोलेंगे कि ma'am आप बता रहे हो कि PBTG के लिए इतना सब कुछ किया जा रहा है बट ये PBTG होते कौन है तो question तो सबसे बड़ा यही arise होता है कि आखिरे PBTG कौन है तो इनको हम बोल सकते है particularly vulnerable tribal groups पहले हम इनको primitive tribal groups बोलते थे बट अब हम इनको particularly vulnerable tribal groups बोलते हैं ये schedule tribes की है category है और इसको बनाया गया है देवर कमिशन की recommendation पर 1973 में पहले सिर्फ बाबन tribal groups थे जो PBTG में आते थे बट ये बाबन से बढ़कर अब 75 हो चुके हैं ठीक है 17 states में recite करते हैं और UTs में ठीक है सबसे ज़्यादा ये ओडिशा में देखने को मिलते हैं और उसके बाद में ये आंदरप्रदेश में देखने को मिलते हैं ये आराइज आता है होता है कि आखिरी पीवीटीजी को हम identify कैसे करेंगे किस क्राइटेरिया पर हम देख कर खह सकते हैं कि हाँ ये तो ट्राइवल ग्रूप जो है ये पीवीटीजी है तो सबसे पहली बात की प्री अग्रिक्लचर लेबल अफ टेक्नोशी पास में है बत्राइब के सब्सेत lagi अज्टेजए चूंप बहुत ही जादा लो मतलब कि या तो पड़े लिखे ही नहीं अ कि इतना हो कि उन्हें को ज्यादा समझ में आता हो next है कि उनकी economic backwardness हो वो उनकी इतनी ज़्यादा earning नहीं है उनकी जो economy है वो इतनी strong नहीं है financially वो इतनी strong नहीं हो या फिर ऐसा हो सकता है कि उनकी जो population है वो बहुत ज़्यादा decline होने लगे right, मतलब क्या है कि वहाँ पर क्या, वो उनकी क्योंकि actually उनकी जो living style है वो इतनी ज़्यादा primitive है कि वो hospitals को refer करते नहीं पढ़ाई को refer करने ही रहे पैसा उनके पास में इतना है नहीं right, तो होगा क्या, technology उनके पास में है नहीं तो क्या होगा, कि अगर वो विमार पढ़ते हैं उनको ठीक होना नहीं आ रहा है, ठीक है उनकी death, ultimate death हो रही है तो population जो है, बहुत ज़्यादा decline हो रही हो तो ऐसी जो चार conditions अगर मिल जाएं किसी scheduled tribe में तो हम बोल सकते हैं कि वो scheduled tribe अब PBTZ है अब लेकर हम बात करें जो PBTZ हैं, ठीक है तो वो extension की कगार पे ऐसा हो सकता है कि आने वाले कुछ ही सालों में वो जो PBTZ है कुछ ऐसे PBTZ हो सकता है कि वो अब खताम हो जाएं जैसे कि हमारे ओंगे हैं ठीक है, अंडा मनीज है तो ये कुछ ऐसे tribe हैं जो अभी तो हैं पर हो सकता है अगले आने वाले पांस-दस सालों में ये tribe रहे ही नहां ठीक है, हम अभी चानते हैं कि हाँ एक ओंगे tribe है बट वाद में बता चले कि ऐसे कोई tribe थी अब नहीं है, ऐसा भी हो सकता है इसके साथ ही साथ में यहाँ पर literacy level जो है बहुत ही कम है बहुत ही कम लोग ऐसे हैं इस tribe में जो की पड़े लिखे होते हैं उनको कई सारी hurdles का सामना करना पड़ता है कई सारी problems का सामना करना पड़ता है जैसे कि अगर हम बात करते हैं अगर हम बात करें Forest Rights Act की ठीक है तो हमारा جो Forest Rights Act 2006 में आया है वो सिर्फ चार हेक्टिर की लैंड है वो उनको अलोट करता है वही पर अगर बात करें कि कभी-कभी ऐसा होता है उनके पास में ज्यादा लैंड हो सकती है ज़रूरी तो नहीं कि 4 हेक्टिर की ही लैंड होगी उनके पास में ज्यादा अगर लैंड है तो वो लैंड सारी छीन जाती है उनको दी जाती है तो सिर्फ चार हेक्टिर लैंड तो ये काफी प्रॉब्लम बाली बात हो जाती है अच्छा पीवी टीजीज के लिए हमने कई सारी इनिशेटिव और भी लिये हैं सिर्थ मिशन दी चलाया है उने बहुत सारे काम किये और काम क्या किये हैं तो हमने इंडिजीनियस और ट्राइवल पॉपलेशन्स कंवेंशन 1957 में अडॉप्ट की थी हमने मतलब इंटरनेशनल लेबर ओर्गिनाइजेशन ने Community Development Program चलाया है, Multi-Purpose Travel Blocks बनाए गए है, Travel Development Block बनाए गए है, Travel Sub-Plan भी बनाए गए है Restricted Area Permit भी बनाया गया है जिसमें क्या होता है कि हर किसी को वहाँ पर जो Travel Area है वहाँ पर अंटर करना अलाव नहीं होता उनको ये Permit लेना पड़ता है इसकी for Development of Primitive Vulnerable Travel Groups भी लेकर आए थे 2008 में, जिसमें हम Housing प्रोवाइड करते हैं, Agriculture, Roads, Energy भी प्रोवाइड करते हैं इन Travel Groups के लिए अच्छा इसी से related एक News भी है, News है हकुपत्रा की, हकुपत्रा क्या है? तो PM ने अभी क्या किया है? रिसेंटली हकुपत्रा को distribute किया है, जो बंजारा tribes मिलती है करनाटिका में, तो उस tribe के members के लिए क्या किया गया है, ये हकुपत्रा distribute किये गए हैं, अब बात की जाएगी कि भई हकुपत्रा तो दे दिये, बढ़ किसको दिये गए हैं? दिये गए हैं बंजारा इसको, तो आखिरें बंजारा कौन होते हैं तो बंजारा को हम लंबडी भी बोलते हैं गौर, राजपुत्र भी बोलते हैं लावाना भी बोलते हैं यह historically nomadic trading caste है जो कि मेवाड गुरुप में रहती मेवाड रीजन में रहती थी राजिस्थान थी बढ़ा भी यह कहां पर मिल रहे हैं करनाटका में भी मिल रहे हैं अब दिया क्या है? दिया है हकुपत्रा तो हकुपत्रा क्या है यह भी जानो हकुपत्रा एक legal document है जो कि जिसमें क्या होता है कि एक person की legitimate inheritance या फिर ownership की उसमें details होती है हाँ यह particular property जो है यह person की है उसका इस पर right है इसके लिए हकुपत्रा लाए गए अब हम बात करते हैं भी education की क्योंकि education की importance हम से जादा अच्छे से कौन जानेगा हम इतनी महनत कर रहे हैं education के बल पर हम क्या से क्या बन सकते हैं तो education की field में क्या क्या हुआ उसको जानते हैं सबसे पहले बात करेंगे all india survey on higher education जिसको हम ऐशी बोलते हैं 2022, 2021 तक का यह survey हुआ है पूरी इंडिया में यह हुआ है अब बात कीजा यह survey जो है आखर news में क्यों आया news में इस दिया आया है क्योंकि ministry of education है ministry of education ने यह survey है इसको release कर दिया है और अगर बात करें तो यह survey जो है यह conduct हो रहा है आज से नहीं, कल से नहीं, परसों से नहीं बहुत सालों से मतलब 2011 से यह जो आपका survey है यह conduct हो रहा है ministry of education के द्वारा यह conduct होता है कबर करता है जितने भी higher level की educational institutions है उन सब को यह cover करता है इंडिया की पहली बार ऐसा हुआ है कि survey ने data को collect किया है online data का use करते हुए ठीक है online data को collect किया गया है ऐसा पहली बार हुआ है जो हमारे data capture format है इसके help से हमने यह कर दिखाया कि हमने जितना भी data collect किया सब की सब data online collect हिया है अभी जो data capture format है इसको भी बनाया किसने जिसका हमने use किया और data collect किया है तो इसको बनाया है department of higher education ने ठीक है और help ली है national informatics centers की अब जब survey हुआ तो कुछ हुआ भी होगा survey करते हैं तो कुछ मिलता भी है हमें इसमें भी कुछ मिली है कुछ findings मिली है जिसको हम देखते हैं लेकिन इसको रटने की जरूरत नहीं है exam में नहीं कहीं भी पूछा जाएगा कि बताओ क्या findings हुई है लेकिन एक बार पढ़ना जरूरी हो जाता है कि total student enrollment की बात करें तो सबसे ज़्यादा enrollment admissions कहा हुए है हमारे UP, Maharashtra और Tamilnadu में ठीक है तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा क्या हुए है students के admission हुए है 21% का rise यहाँ पर देखने को मिला है बट कितना percent rise हुआ ही हमें याद करने की जरूरत नहीं है until and unless जब कि हमारे mains के paper हो में इतना सारा पढ़ना होगा तो बस कुछ ही point हमें information के तोर पर याद करने सब कुछ रखने की जरूरत नहीं है बना यह एक ही answer बड़े अगर के आओगे बाकि सारे answer डूब जाएंगे female enrollment की बात करें कि जो हमारे female है जो female girl child है या फिर जो हमारे girls है female कितनी थी इसकी बात करें तो इसमें 4% का rise देखने को मिला है अच्छा चल रहा है पर और अच्छा हो सकता है इतना इसमें हमको देखना चाहिए बढ़ते हैं आगे अब देखेंगे हम Acer report को तो Acer report क्या है इसको देखने से पहले इसकी full firm देखते है full firm है annual status of education report 2022 अब आप बोलेंगे कि ma'am आखेर आप ये क्यों पढ़ाने लगे तो ये भी news में रहा news में इसलिए है क्योंकि जो हमारा NGO है बहुत ही famous NGO का NGO का नाम लेते ही अगर एक NGO अगर आपको याद आए तो वो ता प्रथम राइट प्रथम बहुत ही अच्छा काम करता है education की field में जितना कि कोई top university का नाम भी नहीं आता ना उतना प्रथम का नाम आता है जब यह हम education की field में कोई भी news पढ़ते हों तो यहीं प्रथम जो है इसने ये ASER report को release किया है 2022 की ये report है report की बात करें तो पहली बार ये 2005 में conduct की गई थी हर साल ये report जो है release होती है ये बताती है ये report जो है ये बताती है कि कितने बच्चे जो गाओं के बच्चे हैं वो admission उनका हुआ है school में या फिर नहीं हुआ है क्या वो कुछ सीख भी रहे है या फिर सेफ़ admission कराकर छोड़ दिया गया है क्या ऐसा है तो नहीं कि admission कराया ही नहीं सीदे खेतों पर काम करवा रहे हैं मुझसे तो क्या है कि हम education की field में survey कर रहे हैं जो हमारे rural इंडिया के बच्चे है उनके बारे में Acer 2022 के अगर हम बात करें तो यहां पर जो first field है वो है basic nationwide Acer की ठीक है तो basic field का इसमें हमने यूज किया है 2022 के Acer में लगवख 7 लाग बच्चे ऐसे हैं जो कि 3 से 16 साल के हैं उनका survey हुआ है बताया कि उनका schooling status कितना है क्या वो उनको तोड़ा जोड़ना घटाना आ रहा है कि नहीं आ रहा है क्या उनको कुछ पढ़ना लिखना आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह सब हमने देखा अब survey किया है और कुछ report आई है जो हमारी report card आती थी बच्पन में तब भी तो उसमें mark success आते थे ना कि यहां इस सब्जेक्ट में इतना अच्छा performance है यहां पर ठोड़ा बीक है यहां पर इसको और पढ़ने जरूत है इस तरीके से हमारी report card कुछ बनते थे बैसे यहां पर भी कुछ key findings मिली है इस report में क्या बात की गई है अगर हम enrollment की बात करें कि भईया 6-14 साल का बच्चा है क्या इसका admission हुआ या नहीं हुआ 98.4% का जो increase इसमें देखने को मिला है तो काफी beautiful trend या पर देखने को मिला 15-16 साल की जो girls हैं जिनका भी admission नहीं हुआ है तो इसमें भी decline देखने को मिला जो की अच्छी बात है जो बच्ची first to say 7th standard में हैं और जिनको private tuition जो पढ़ने जाते हैं जैसे हम अपने आसपास भी देखे ना तो छोटे-छोटे बच्ची हैं अगर वो NCLKZ UKZ में भी है ना देखेंगे कि वो स्कूल से आते हैं उसके बाद में खाना खाते हैं फिर चल जाते हैं ट्यूशन जा रहे हैं कहां जा रहे हैं और बच्चे जब तक उनकी जॉब ना लग जाए या फिर वो बिल्कुल पढ़ाई से तंगा ना जाएं तब तक हम देखते कि वो बैग उठाकर ट्यूशन ही भाग रहे होते हैं पर ट्यूशन की क्या जरूरत है जब आप इतने अच्छी स्कूल में पढ़ रहे हो लेकिन क्या हो रहा है आजकल education एक business बन चुकी है इसी बजी से क्या हो रहा है कि बच्चों पर extra pressure पढ़ रहा है जिसके बारे में हम और आपको जोचने की जरूरत जरूर है लेकिन अच्छा करें हम यहाँ पर बात करें तो जो paid private tuition है भई स्कूल के बाद में बच्चे आ रहे हैं फिर एक tuition दो तूशन तीन तूशन भई सुभई से शान तक बस tuition स्कूल उसके दो तूशन दस पंदा तूशन पढ़े जा रहे हैं तो ऐसे बच्चे कॉन से हैं तो इसने increase देखने को मिला है अभी क्या हो रहा है कि बच्चों को स्कूल ने अलग पढ़ाई हो रही है कि इस पर हमें आगे चल कर काम कलना पढ़ेगा रीडिंग इविलिटी की बात करें क्लास दीन में आ चुका है क्या वो पढ़ना जानता है तो इह डेकलान देखने को मिलाए है और साथ में थोड़ा सा योग हुमारे कोविड का भी है को भी बिल्कुल बेकार कर दिया arithmetic ability की बात करें कि उनको क्या subtraction आता है class third में आ चुके क्या गोचोड़ना घटाना आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो इसमें भी टेकलान देखने को मिला है मतलब उनको subtraction करना भी नहीं आ रहा है क्या teacher attendance क्या teacher भी school में आतें की नहीं आतें क्या स्कूल sm देखते हैं कि जिसमें क्या हो रहा है बच्चे तो वही जा रहा है पढ़ने के school चले हम बच्चों के कहने से काम नहीं चलेगा teacher को भी तो आना चाहिए तो हाँ पहले ऐसा होता था कि बच्चे आकर बैट गये क्लास मे increase देखने को मिला कि हाँ अब क्या हो रहा है कि teachers भी आ रहे हैं पढ़ाने बच्चे भी जा रहे हैं पढ़ने क्या ऐसे school है जहाँ पर drinking water अविलेबल है तो हाँ schools में जो trend है वो increase देखने को मिला हाँ भई अब पानी भी अविलेबल है प्यास लगे तो पानी भी पी सकते हैं अच्छा ऐसे schools जहाँ पर toilets हैं अविलेबल girls के लिए राइट क्योंकि हम देखते हैं कई बार ऐसा होता है कई सारे ऐसे school है जहाँ पर girls पढ़ा ही तो कर रहे हैं बट उनके लिए कोई toilet नहीं है अब यह तो basic necessity है ना human की अब यही अभी लेविल नहीं है तो बच्चा कैसे पड़ेगा उनको problem हो जाती है तो अभी भी इसमें हमने improvement देखा है पर अभी 68.4% का trend देखने को मिला है जोकी increase हो रहा है बट और increase करने की ज़रूवत है next बात करते हैं एक और report card आ चुका है हमारे पास में ना हमें इसका foundational literacy and numeracy report भी अब यह क्यों news में है इसको भी जानते हैं तो obviously इसको भी release किया है लेकिन किसने release किया है important हमारे लिए यह हो जाता है जानना तो इसको release किया है यह ACPM यह क्या है बई तो यह है economic advisory council to the prime minister ठीक है तो यह prime minister जी की help से यह report जो है release हुई है काफी important हो जाती है चलो समझते है फिर यह क्या है तो इस report को जो है तैयार मारे PM ने बैठ कर नहीं किया है यह मैं सोचना कि हमारे जो प्रिधान मंत्री है वो बैठ है उन्हों का चलो देखें आज कैसी report है देखते है क्या foundation literacy है की नहीं हमारी इंडिया में क्या numeracy literacy है की नहीं है नहीं वहीं उनके पास में इतने थाइम नहीं होता है तो इस इसको किस तयार किया तो इसको तयार किया है institute for competitiveness इसका जो इंडियान वींग है institute for strategy and competitiveness Harvard Business School में बहाँ से इतने high level से रिपोर्ट जो है तैयार होकर आई है रिपोर्ट जो है इसने एक इंडेक्स को प्रिजेंट किया है जिसमें बताया जा रहा है कि जो 10 साल से कमके जो बच्चे हैं उनके अंदर foundational literacy है या नहीं वह Hindi में नहीं है वह English में नहीं तो किसो में वाई तो वह है Punjabi language में अब आप वोलेंगे कि आ यहा हमें तो पंजाबी गाने ही सिर्फ सुनने पसंद है और वही समझ में आते हैं पर पंजाबी लिकनी बोलनी नहीं आती है लेकिन यहाँ पर हमीं नहीं आती है इस से मतलब नही और वो भी best performing language की बात हो रही तो पंजाबी ठीक है only तैलो और मीजो ऐसे हैं जिनमें 30% से ज़्यादा बच्चे ऐसे रहे जिनको proficiency level अच्छी रही है Tamil, Konkani, Azamese, Bodo language ऐसी है जिनकी performance बहुत ही ज़्यादा poorest रही है numeracy की बात करें तो 42% students ऐसे हैं जिनके पास में global minimum proficiency available है ठीक है वो जो है numeracy अच्छा कर पाए बट अगर आप देखें तो खुशोने की जरूत नहीं है यहाँ पर percentage की बात करें तो 42% है मतलब कि 50% भी नहीं है तो यहाँ पर काम करने की जरूत है हाई है percentage जो girls student performance की है अगर boys की बात करें तो boys की मैथ अच्छी निकल गई और girls की कम निकल गई है यह तो अगर हम देखें तो हमारे आसपास जनरल हम देखते हैं तो ऐसा ही हो रहा है I don't know why बट ऐसा हो रहा है कि boys उनकी मैथ अच्छी हो जाती हो तो girls को मैसे डर लगता है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हमेशा हर girl को ऐसा लगता है कुछ girls की मैथ बहुत ही स्ट्रॉंग होती है राइट ओके स्टेट्स परफॉर्मेंस की बात कर कि कौन से स्टेट ने कितना अच्छा किया तो पंजाब ने सारे ही इंडिकेटर्स में टॉप किया भी पंजाबी लेंगुज ने भी टॉप कर दिया और पंजाब ने भी यहाँ पर टॉप किया है कुछ Key Reports की Snapshot भी यहाँ पर दे रखी है, जिसको भी हम देख लेते हैं, तो Annual Status of Education Report, Acer, अभी हमने Acer की बात किए ही, Acer कौन रिलीज करता है, प्रथम रिलीज करता है, आपको इतनी सारी चीज़ा कर नहीं पढ़ मिलें तो मत पढ़िये, लेकिन इतना जरूर पढ़ना है, इ अब नेशनल लेवल पर बात हो रही है, तो हमारी Ministry of Education ने, ठीक है, Foundational Literacy वाली अभी हमने बात की ही है, रिपोर्ट कार कौन निकालता है, तो Institute for Competitiveness और जो Economic Advisory Council to PM है, ठीक है, अच्छा, अच्छा, नेक्स्ट बात करेंगे, अब हम, अब हम बात करेंगे, भईया, तक हाली है, कुछ में अच्छी बात हुई, कुछ में बुरी बात हुई, मैंनत कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप हम बात करते हैं, पूरी University, इसकी पेपर पर ही बात क्यों करें, रिपोर्ट कार्ट आगया, रिपोर्ट कार्ट आगया, हम जाते हैं जो कि हमने National Education Policy में देखा था, ये framework कैसा होगा, कैसी ये उनिवर्सिटी होगी, इसका जो framework है वो भी release कर दिया गया है, अब बात करते हैं ये उनिवर्सिटी की और ये क्या framework रहा, जो भी release हुआ है, इसकी भी, तो National Digital University की बात करेंगे, ये एक उनिवर्सिटी है, जिसमें क् अगलग Higher Educational Institutions हैं, उन सब को एक साथ लाया जाएगा, ठीक, अब एक साथ लेकर आएंगे, इसका मतलब ये नहीं कि हमाई Delhi University है, लाबात University है, मदास University है, इन सब को मिलाकर उठा लाएंगे, उनकी विल्डिंग को एक जगर पर जोड़ देंगे, नहीं नहीं है, इसा होड़ हो जाएंगे online, ठीक है, framework क्या रहेगा, तो online courses available होंगे, जो की partner institute जो है, वो offer करेंगे, वो हो सकता है कि private universities हो, ये भी हो सकता है कि public universities हो, functioning कैसे होगी भी कैसे काम करेंगे, तो have and spoke model पर काम किया जाएगा, अब आप बोलेंगे मैं ये have and spoke बहुत बार आता रहता है, बढ़ है, Doraemon, ठीक है, Doraemon है, ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारे आजाते है, A, B, C, ठीक है, इनके पास में क्या है, इसके पास में औरेंज है, इसके पास में बनाना है, इसके पास में मैंगो है, ठीक है, अब इन्हों ने क्या किया, इन्हों ने Doraemon को दे दिया, डोरिमोन की जो pocket है ना अच्छी सी magic वाली ठीक है उसी pocket में इन्होंने orange डाल दिये अपने इन्होंने बनाना डाल दिये और इन्होंने अपने mango डाल दिये अब नोवित आया सुजुका आया और कौन आया जी आना अगया ठीक है अब इन्हों इनको जो भी चाहिए किसी को चाहिए orange किसी को चाहिए mango किसी को चाहिए बनाना तो आप जिसको जो चाहिए वो डोरिमोन बापस कर देगा इनको ये provide कर देगा तो यह होता है hub and spoke ये पूरा hub हो गया है अब यहां पर ये इसके spoke हो गए यहां पर जो है सारा सामान दे दिया जा रहा है और यहां से वो transfer हो जा रहा है तो ऐसा ही होगा यहां पर hub and spoke में ठीक है सारे लोग क्या करेंगे अपने अपने courses provide करेंगे इस web portal पर फिर जिस भी student को जो भी चाहिए है जो भी course च ठीक है यह summer portal किसका है वही हमारी सरकार का है जब इतना बड़ा काम होगा तो सरकार ही आगया ही ना कौन कौन से courses provide होंगे courses के क्या type होंगे तो जो आपकी students है ठीक है वो students क्या कर सकते है certificate के लिए भी काम कर सकते है पढ़ाई कर सकते है डिप्लोमा ले सकते है डिग्री भी ल कुछ आपको credit भी provide किये जाएंगे students eligible होंगे कि वो एक particular institute से degree भी ले सकते है अगर उनके पास में 50% credits इखटे हो गए तो 50% credits के बदले वो कोई भी degree ले भी पाएंगे ndo degree की अगर हम बात करें तो अगर को student है जिसको multiple institutions से कई सारे credits मिले है और credit limit से ज़्यादा credit हो चुके है तो ndo उसको क्या करेगा degree provide करेगा कितनी seats है यहाँ पर तो unlimited है भाई हर course के लिए जिसको भी मन है न सब आ सकते हैं इसके दोआर सब के लिए खुले हुए है जिसका म हमने भी डिग्री चाहिए आजाओ जिसका मने एक डिपलोमा चाहिए आजाओ जिसका मने भी certificate भी चलेगा तो वह भी आजाए सब का welcome है यहाँ पर ABC system है अब यह क्या system है तो यहाँ पर क्या है एक standardized academic bank of credit system का use किया जा रहा है जो कि हमारी UGC ने बनाया है अब ABC system को और भी detail में यहाँ पर समझाया गया है जब समझाया है तो हम समझ देते हैं हमें क्या दिखकर चलो समझते हैं ABC system क्या होता है तो है कि यह digital store house है ठीके क्या है digital store house है जिसमें क्या होगा कि एक individual student ने कितने credit earn किये है अपनी पूरी पढ़ाई जितने जब भी उसने कि यह higher level education में जितनी भी पढ़ाई की है अलग-अलग institute से अलग-अलग course इससे जितनी भी पढ़ाई की है उसके credit से यहाँ पर store होंगे उसका यह store house है हम सब के घर में भी एक store house होता है इवन हमारी phone में भी एक store house होता है हमारे mind में भी एक store house होता है ऐसे ही यहाँ पर एक store house बन तो हर individual account को खोला जाएगा individual जो बच्चा है उसका क्या होगा account खोला जाएगा अब बैंक होते तो operate कौन करता भी हमी जाते है ना अपनी bank में account के लिए जो भी लेन देन करनी है वो हमी ऑपरेट करेंगे तो ऐसे ही जब academic bank account खोलेंगे तो जो भी student को यह bank account खोलेगा वो खुद आपरेट इसको करेगा जिसमें उसके अकाड़ में credit होगे obviously bank में हमारे credit होते है हमारे जो पैसा है वो हम जमा करते हैं आपर हमा जो credit time करेंगे वो हमारे जमा होंगे credit transfer भी हम कर सकते हैं और credit के redemption भी हो पाएगा next बात करते हैं draft national medical commission amendment will 2022 जहां पर भी draft लगा हो मिल जाया तो समझ लेना कि अभी यह सोज विचार इस पर चल रहा है अभी यह पक्का नहीं हुआ है अभी यह पास नहीं हुआ है लेकिन हाँ हो सकता है क्योंकि सोज विचार चल र final भी हो जाए अचा news में क्यों है तो जो हमारे ministry of health and family welfare है उन्होंने प्रपोजल दिया भी प्रपोजल वाला नहीं है दिमाह उदर मत चलाओ प्रिलिम्स आने वाले हैं तो प्रपोजल क्या दिया इन्होंने कहा है कि एक draft amendment करने की जरूरत है जो हमारा national medical commission act 2019 का है उसमें जरूरत है क्यों आइसा वो राइट अच्या खासा बिल बना हुआ है एक्ट बना हुआ है तो हम क्यों उसमें छड़गानी कर रहे हैं क्यों इतनी मेहानत करेंगे यहां पास करा बहां सक्राव यहां साइन लो क्यों राइट तो हमारे पास में कुछ लिए जैसे की जो process है जो आप भी हमारा इस्टिंग नेशनल वोर्ड आफ इजामनेशन है एंगेल साइंस में ठीक है इसको हम रिपलेज कर रहे हैं ठीक है रिपलेस कर रहे हैं तो जब पूरी बॉडि को रिप्लेस करोगे न ठीक है तो आपको एक्ट में भी तो रिपलेस्च करने होगी न कुछ जिरुवत है due to medical registration board भी कर love down it is मेडीकलMusic होता है तो काने अपिलेड़ कमीशन उसकी ऑपीलेड़ करते हैं कि अगर हम बात करते हैं एसके structure कैसा है तो एक chairperson उनके नीचे secretary है और उनके नीचे यहाँ पर under graduate medical education board, post graduate medical education board, medical assessment and rating boards, ethics and medical registration board, board of examinations and medical science, ठीक है, लेकिन क्या यह हमें आद कर रहा है मैम, यह तो याद नहीं हो रहा क्या खिचडी पकियो है, तो खिचडी पकियो है, तो खिचडी को छोड़ दो, खिचडी खान यह बहुत कम chances और time कम बचा है, तो दिमाग यहाँ पर नहीं खर्च करेंगे, हम अच्छी जगे खर्च करेंगे, तो हम देखते हैं कि आखिरी जो commission है, इसके functions क्या है, भाईया commission बैठेगी, ठीक है, वह सारे महान ग्यानी लोग बैठेंगे, हाँ जी बैठेंगे, तो ग्य साथ में requirement जेंगे, health sector में क्या requirement है, अब बात करेंगे, यूथे नेशिया की, बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहने वाला topic, यूथे नेशिया, ठीक है, यूथे नेशिया news में क्यों है, ये तो समझेंगे ही, लेकिन इससे पहले कुछ और बात समझते हैं, सबसे पहले त यूथे नेशिया क्या होता है, इसको जानते हैं, तो यूथे नेशिया कि अगर हम बात करें, तो देखो, क्या condition होती है, सबस्पोस करो, दो condition है, एक person है, ठीक है, एक person जो है, बहुत ही ज़्यादा वीमार, paralysis हो चुका है उसको, ठीक है, अब हम सबस्पोस कर रहे हैं, ठीक सांस के लिए उसको अलग से मशीन लगी हुई है, किड्नी उसके फेल हो चुकी है, तो अलग से मशीन लगी हुई है, हार चीज के लिए अलग से मशीन लगी हुई है, ठीक है, हर चीज के लिए अलग से मशीन लगी हुई है, तब वो काम कर रहा है, बस उसके वह आखे हिल बड़ी के और सारी सारी चीजह जो है सारे कामएं नी ऊब करते थे वह सब पेल हो किए और सारी अलग-अलग मशीन यके काम कर रहे हैं ऐसी वेड़ पर पड़ा हुआ है हॉaspti प्रवाली का नहीं है क्या हाल है नहीं है तो अगर वाली भाद चे तो अच्छा है कि मर जाए रहे अगर उसके अंदर ऐसी ख्याल आ रहे हैं तो अपकी बात है क्योंकि वाटूडी तो सब पूरे और्गन और्गन सा फेल हो चुके हैं अब वो क्या खरे तब उसके पास हैं थे न दो चाहिस होते हैं जैसा करो कोई नशा वाली जहर वाली इंजक्शन लगा दो दवाई दे दो मैं मरना चाहरा हूं ज़सरा कह रहा है कि अशा है जितीजे तो आप है पहली बात तो आप इतना समझ लो जो एक्टिव है ना एक्टिव हमारी इंडिया में अलाओ ही नहीं है किसी को आप नहीं माँ सकते ठीक है तो यह तो बिल्कुल इसके बारान सोचना ही नहीं है यह तो आलाओ है बड़ पैसिप ना कि जिसमें आप किसी के लाइफ सपोर्ट को हटा सकते हैं वो भी ऐसे नहीं होता कि नहीं हमारा जो सुप्रीम ou सप्रीम कोर्ट हैं इससने क्या किया है कि जो पैसिभ यूथ यूथू इस सक्के जो रूल से ना उसको और सिंपल बना दिया है क्यों ऐसा किया क्योंकि दोजार एठारा में केस आया था केस था कॉमन कॉस बर से सी उनियन ऑफ इंडिया यहां पर सुप्रीम कोड ने का कि भाया जितना आपको इज़त से जीने का हक है आर्टिकल टॉंटी बन के अं इस सवारी बॉड़ी जो है सारे और खराब हो चुके है तो अब हम करें क्या जाएंगी जब सारे बॉड़ी जब कामी नी कर रही है तो यह चीज अलाव कर दी कई है अब यह जो केस है इसमें जजमेंट आया इसको अब एक्ट्रल लाइक में लेकर आना था और इसके लिए कई सारे हमको चेंजिस लाने पड़े थे ठीक है कई सारे चेंजिस लेकर आएं हैं इसमें अब ही क्या है एडवांस मेडिकल डिरेक्टिप्स जो है लिबिंग विल वो एक लिगल लॉक्युमेंट होता है जिसमें बता जाता कि कोई परसन जो है वो अपनी हेल्थ क्या डिस परचा में रहा है तो देखो 1994 से ही यह लोग जानते थे यह इनिशेयर भी कुछ होता है रती नाम केस हुआ था बहां पर कहा गया था कि किसी को आप सुसाइट के लिए हेल्प करते हैं ठीक है तो अटेंट तो सुसाइट जो है वो अनकॉंसिटूशनल है तो यह चीज अला कर लिया तो पहां पर उसको नहीं पकड़ा जाएगा यह वो तो मरी चुका है लेकिन हाँ आपने जहर ला कर दिया है तो आपको पनिशनल मिलेगी आपको सजा काटनी पड़ेगी क्योंकि आपने उसको मरने में हेल्प की कोई अगर कोई परसन वो कह रहा है कि भी आम मुझ अगर बिया लाउड नहीं था 1996 में बताय कि कि परसन के लिए आप नशीली दवाई नहीं दे सकते किसी परसन को मरने में हेल्प नहीं कर सकते चाहे वो कितना भी बिबी मारो कितना भी परिशान ओ बट आप ऐसा नहीं कर सकते इसमें आपको ही सजा मिल ली है अच्छा बात क कि जब मेरी ड्रेसिंग होती है तो मुझे बहुत प्रेन होता है और मैं चाहती हूँ कि मुझे पैसिव जो इतनेशिया है वो प्रोबाइड कर दी जाया मैं अब जीना नहीं चाहती तो ये जो है सुप्रिम कोर्ट ने पहली बार अलाव किया था उनकी कंडिशन इतनी ज़्यादा बुरी थी कि सुप्रिम कोर्ट ने ये अलाव कर दिया गया उनके लाइफ सपोर्ट जो हटाने की पर्मिशन मिली थी law commission की जो 241 जो रिपोर्ट आई उसमें जो है पैसी विथिनेशिया के उपर ये रिपोर्ट थी इसमें बताया गया कि एक individual जो है उसके अपना हक है वो चाहे तो पैसी विथिनेशिया को अडॉप्ट कर सकता है या उसका हक है कि वो life support लेना चाहता है या नहीं ये तो हक उसको होना ही चाहिए अच्छा अगर हम बात करते हैं ये जो judgment है इसके कुछ aspect भी है living will की बात की जाए तो यहाँ पर जो है एक notary के दौरा attest होगी ये living will ठीक है यहाँ पर सबको ये जो living will है वो access होगी जो hospital हो hospitalized person है ठीक है यहाँ पर primary world है वो examine करेगा कि हाँ ये person जो है इतना परिशान है इसकी condition ऐसी है कि हाँ ये मरना चाहरत इसको मरने दो मरने के लिए छोड़ दो ठीक है तो वह ऐसे नहीं कि आपने कहा कि भईया मेरे थोड़ा से बुखार आ गया है जिन्दगी से बहत परिशान हो ऐसा करो कि मुझे मार दो ठीक है मुझे मबने के लिए छोड़ दो ऐसा नहीं होता ठीक है आपके condition को पहले just किया जाएगा पांच साल के experience वाले तीन डॉक्टर जो है वो और दो और डॉक्टर जो है पांच डॉक्टर समझे टोटल पांच डॉक्टर आएंगे जिनके पास है पांच साल का experience होगा वो आएंगे आपकी जो हाले तो उसकी चेक करेंगे कि हाँ सच में ऐसा है कि आप जिंदगी बस इस ठीक है अगर आपकी condition ऐसी है कि हाँ अब सिर्फ आपके आँखें हिल नहीं और कुछ होई नीरा बॉड़ी में सारी मशीन इसी इंकाम कर रहीं तब हो सकता है कि permission मिल जाए अब कितने टाइम लगेगा यह permission मिलने में तो 48 गंटे के अंदर यह permission मिल जाएगा कि आपको जो life support है वो दिया जाएगा या नहीं ठीक है क्या आपको जो treatment आगे बढ़ाया जाए या नहीं ठीक है अभी जो secondary vote है यह तो hospital तुरंथी तुरंथी तुरंथ एक secondary vote जो है वो भी बनाएगा अब बात करें district court की registry के रोल क्या रहेगा तो यहाँ पर जो requirement इसकी पहले थी upward delete हो चुकी है ठीक है अपील high court के before आप कर सकते हैं तो rate petition जो है वो high court के सामने आप डाल सकते हैं next बात करते हैं अब हम बात करें आयुष्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना की ठीक है जिसको हम ABPMJB बोलते हैं अब यह क्या है क्यों चर्चा में इसको समझते हैं तो national health authority ने अभी क्या किया है नया system इंटर्ड्यूस किया है यह जिस नया system है यह है यह किसके अंडर इंटर्ड्यूस किया है तो हमारा जो आयुष्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना है इसके अंडर यह नया system इंटर्ड्यूस किया गया है जिसमें हम hospitals की performance कैसी है उसकी grading करेंगे जो नया system है वो इंटर्ड्यूस किया जाएगा value waste care भी यहां पर उसका concept लोह है आ हम बहुत ही अच्छा फील करते है alors हमें डेल्फ फील होती है बहुत है क्या हम अके शाया धो Welt यह जो थिंग आप तब भी हम बीमार हो जाते हैं, वापर कोई services नहीं मिल रहे हैं, दवाई नहीं मिल रहे हैं, दॉक्टर आरव चीख रहे हैं, हमारे परशानी सुन नहीं रहे हैं, ऐसी भी condition होती है, तो दो तरीके की चीज़ें में देखने को मिलती हैं, ऐसा तो है, नहीं कि हमने कभी यह face न तो पाँच इंडिकेटर्स हैं, जिसकी help से हम क्या करेंगे, इसको measure करेंगे, पाँच इंडिकेटर्स को तो हम देखेंगे ही, लेकिन उससे पहले हम देख लेते हैं, जो यह भी PMJ है, यह आखिर है क्या, जिसके अंडर यह इतना सारत आम जाम हो रहा है, तो आखिर यह स्क आईश्मान भारत है, इसका ही एक component के तौर पर इसको लॉंच किया है, रेकमेंडेशन इसकी दी गई थी, National Health Policy 2017 के अडर, जिसका विजन है कि हम युनिवर्सल हेल्थ कवरेज को अचीव कर पाएं, दूसरा component क्या है, आईश्मान भारत का हो है, Health and Wellness Center, जिसमें हम प्राइमरी Healthcare से दबाई ले सकते हैं, पारसीटमोल लो, और सही हो जाओगे, रेकमेंडेशन लिए तो ऐसे लिए कि आपको बहुत Emergency Award में जाके खुद को एड्मिन कराना कि भी यह cold होगे, ऐसा ना हो, जो छोटी मोटी आपको प्राइमरी एक होती रहती है, उसके लिए प्राइमरी Healthcare हर किसी को मिलनी चाहिए, इंश्रेंस कबरेश की भी बात करें तो 5 लाग हर फैमिली को दिया जाएगा हर साल के लिए, यह कबरेश, funding pattern जो है वही, centrally sponsored scheme में होता है, 60-40, 90-10, ठीक है, यही funding यहाँ पर रहेगा, यूटी को 100% funding मिल जाएगी, कौन-कौन लोग ऐसे हैं, जिनको यह benefit होगा, तो यह beneficories जो है, इनका identification किया जाएगा, socio-economic caste census, जो हमार 2011 का हुआ था, उसी के अंदर, ठीक है, family size कितना भी हो सकता है, किसी गर में 2 लोग हो सकते हैं, किसी गर में 18 लोग हो सकते हैं, हर किसी को 5 लाग पर साल का, यहाँ पर insurance मिलेगा, कोई भी age की limit ने, कोई person अगर 112 साल का है, कोई person 400 साल का भी अगर है, पहले तो होता ही नहीं, पर अगर suppose करो अगर है, तो उसको भी भईया, यहाँ पर benefit मिलेगा, उसको टेंशन लेने की जरूत नहीं है, कि भईया, हम तो इतने पुराने हैं, तो हम हमें यहाँ पर benefit नहीं मिलेगा, अगर बच्चा कहीं पर भी चले जा, benefit मिलेगा, कि इंडिया हमारा पूरा एक है, ठीक है, हम चाहें इंडिया में कहीं भी रहते हो रहे हैं, है तो हम इंडिया नहीं ही न, इसलिए benefit हमें सब को हर जगह से मिल जाएगा, नोडल बोडी कौन सी है, कोई एक दादा पर दादा भी तो होना चा यहां बातकिती हैं, तो यहां पर 5 ंडिकेट जाए हैं, कि satisfaction ंसम carnival कोई पाद भी आपी कर दादाएं, फिर पूछा, फिर हम below the hospital visit, practical degree, treatment. कितना है फिर है कि out of pocket expenditure कितना हुआ है इसको भी देखा जा रहा है इन patients health related quality of life जो है वो कितनी आपने इंप्रूब की है अब बात करते हैं कि और गन ट्रांस्प्लांटेशन होता है इसके लिए कुछ नई गाइडलाइन आई है इसलिए चर्चा में है अच्छा जो रीसेंट जो नया आभी हमारे पास में जो मूव किया गया है इसका यह है कि जो और ट्रांस्प्लांटेशन है ट्रांस्प्लांटेशन का सिस्टम है इंडिया में इसको और इंप्रूब करें मिनिस्ट्र आफ हैं फैमिली वेलफियर ने कुछ जो है चेंजिस इसमें लेकर आए हैं अब और इन ट्रांस्प्लांटेशन क्या होता जैसे हम देखते हैं कि किसी ने अपनी डोनेट कर दी है ठीक है आई डोनेट कर दी अब जो आई डोनेट कर दी तो आँख उसकी तो नि वीच रखी रही है ऐसे ही उसके केयर नहीं हो पाई आँक भी खराब हो गई तो क्या हो आई यह क्या अंक्से ली गई दूसरे को लगी भी नहीं तो ऐसा ना हो ठीक है इसको अच्छे से हम कर सके इसके लिए कुछ गाइडलाइन लाई गई है जैसे कि अपर लिमिट जो थ पहले एज कहती कि 65 साल का परसन जो है जो कि और गन को किसी डैड डोनर से रिसीव कर रहा है वो 65 साल से ज्यादा का नहीं होना चाहिए जहांसे हमने सुना भी है कि इतना सुना है कि पोस्टमार्टम होता है किसी का तो जो और अच्छी होते है एप कोई परसन के डाट डूर मतलब बॉक्छ लोग ऐसे होते हैं यह तो जहांगे मेरी यह जो ऑर्गन है वह मैं डोनेट कर रहा हूं मेरी और और निकाल लिए चाहिए तो जो पर्सन जो रिसीव करेंगे ना उस ओर्गन को वो 65 साल से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए यह ऐसा पहले एज कैप थी अब यह टा दी गई है अब कोई भी एज नहीं है लेकिन अभी प्रफरेंस हम किसको देंगे यंगर रिसीपेंट्स को क्यों क्यों जिन्दी की समझदों आदी से जादा जिन्दी की तो इसने जी लिए न दुनियादारी देख ली थी आभी इसको आँक की जरू है दस साल वाले बच्चे को क्यों क्यों कि वहीं है साट साल वाला तो थोड़े सालों में मरी जाएगा उसे दुनिया देखी लिया अब आप पर दोड़ा बच्चा है इसके हो सकता है कि एक पहुत युख अच्छा करें यह अभी इसकी जिन्दके श्रू होई है तो क्यों ना इसकी जिन्दकी सधार आ जाएं क्यों ना यह अपने आंने वाले जो 50-60 साल है इसको और अच्छा कर सकें इसकी कोशिश करते हैं कि या इ होते हैं उनको यह और्गन मिलें दो मिसाल रिक्वर्मेंट थी वो रिमूब कर दी गई है अभी क्या है जो नीडी पेशेंट है वो रिस्ट्रेशन करा सकते हैं कि और हमको रिसीव करना किसी भी स्टेट में ठीक है और कहीं पर भी वह सर्जरी भापर करवा लेंगे कोई रिस क्या है कि बहुत ही इजी हो चाएगी और बात करें तो नेशनल ओर्गन ट्रांस्प्लांटेशन फ्रोग्राम ठीक है यह लेकर आए थे पीरिट है इसका 2021 से 25 तक यहां पर है कि प्रमोट किया जाए कि जो परसन मर गया है ठीक है वो परसन मर गया है उसके और गया उसको परसन के अंदर लगा दें जिसको जरूरत है जो नहीं मरा है जिन्दा है जो अपनी लाइफ को आगे जीना चाहरा है उसको प्रमोट किया जाएगा ठीक है मैन पावर जो है और टिशू डोनेशन तो आप काड़ फाड़ के निकालनी उसके भी एक प्रोसीजर होता है तो प और यह कुद किसी के अंदर से आई निकाल दो ली और आई को प्रोटेक्ट भी दियो करना होगा ऐसा नहीं हूता है उसको आपो ऑनने के प्रोटेक्ट करके रखना है जब्सकित कर देshore में तो तो इसके लिए टाई के कि पूरी जो सिस्टम है बो बनाना चाहिए ठीक है कैसे आप जो है उसको फिर ट्रांस्प्लांट करेंगे किस तरीके सिर्ट ट्रांस्प्लांटेशन होगा क्या पूर प्रोसीजर होगा ये भी पहले से ही डिसाइड करना है अब हम बात करते हैं या पर नेशनल और टिश्यू ट को देखती है ये बाडी ठीक है अब यहाँ पर इंडिया में कैसे ये और्गन जो है डोनेट होते कैसे ट्रांस्प्लांट होते हैं तो और्गन डोनेशन ट्रांस्प्लांटेशन जो है यह क्या है कि हम किसी भी परसन से उसको उस और्गन को रिमूब करते हैं दूसरे में फ है मेरे कोई भूइं है तो अगर क्तिनी फैल कि नहीं तो एक कि निट कर दी नहीं है तुछ उसके पास किडनी नहीं है उसकी किडनी खराब हो गया वह भी जिन्ता रह रह रहा है再ड़ falling परसें जो यह मर गया है लेकिन उसका अभी दिल है वो ठीक है तो दूसरे परसें जिसके दिल में कोई प्रॉल्म है तो इसका दिल यहाँ पर ट्रांस्प्लांट कर देंगे तो डिसीज जो न रो जाएगा अब ही इस्टेस क्या है तो 3rd largest country है कि कितना transplantation होता है कितना transplantation हो रहा थी हम अच्छा अरहे इंडिया में कहां ऐसा होगा नहीं भईया हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं त्रांस्प्लांटेशन के मामले में ठीक है जितने भी ट्रांस्प्लांटेशन ओर्गन्स होते हैं उसमें 17 पॉइंट जो आज दुशमलव है वो हमारे डिसीज्ड डॉनर्स होते हैं जो मरे हुए दो हैं उनसे होते हैं और लगबग 2,00,00 पीपल ऐसे हैं जिनको हर साल किडि फिटने की जरूवत होती है अब वन नेशन पन पॉलिसी फ़र और डॉनेशन टांस्प्लांटेशन की बहुत ज़र्गा जरूवत है क्योंकि ओर डॉन डॉनेशन लिस्ट जो है उसको हम इंप्रूब कर पाएंगे जरीयर्टिक जो पॉपुलेशन इसको यह बहुत अब यहां पर क्या है कि किस person के हम organs ले सकते हैं तो ऐसा person जिसको हम बोलते हैं जिसकी brain death हो गई है ठीक है brain death हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं कि उसके organs जो है वो क्या है Transplantation हो सकते हैं next बात करते हैं जल-Jeevan Mission कि बही बहुत जादा G1 geNeal Im meantime के लिए oise Dejaaleale के लिए बजट में Allocation हुआ है., अलोकेशन को बढदा इया गया है जो अभी जो Allocation है वह 27% से बढ़ाया है जो नए बजट हमारा आया है उसमें अभी ज़ल जीळीवन मिशन है जो तीनमच मिली अब यह mission है तो कुछ objectives भी होंगे हम भी पढ़ाई वड़ाई कर रहे हैं अगर इतनी माललोग पढ़ाई इतनी कर रहे हैं राते नेक करके पढ़ाई कर रहे हैं कुछ goals है ना कुछ aims है जिसको अचीप करना है इसलिए आप इतनी मैनत कर रहे हैं तो हमने mission मनाए तो इसके भी goals है जैसे कि हम क्या कर रहे हैं हर घर हर घर में हम पानी प्रोवाइड करने कोशिश कर रहे हैं ठीक है जितना भी रूरल हाउसोल्ड है वहां पर tap connection प्रोवाइड करने कोशिश कर रहे हैं ठीक है अब यहां पर जो है ऐसे एरिया जहां पर सूखा अखा पढ़ जाता है पानी यह पिशओ यह बीना पाणी कही मर रहा है त्रीत्मेंट क्या लएगा माई प्यास हुआ ल्या कि पढ़ने लिए बाख तो आपको ज़ेंगा लेको सुझें तरह के से किर यह रहा है यह फ्रण वेर बहुत टूप यह उन से साई कॉलेज और हॉस्पीटल से अंगर बाड़ी सेंटर है हर जगे पानी प्रोवाइड किया चाहेगा टैप कनेक्शन्स दिये जाएंगे उसको मोइंटर भी किया जाए कि अब ऐसा निये वह नल लगे हुए यह तंकी लगे हुए यह पर उसमें पानी नहीं है हमने तो काम कर दि पानी प्रोवाइड करना है पीने लाइफ पानी पानी जो होना चाहिए उसकी क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए जल जीवन मिशन के अंडर कई सारे रिफॉर्म्स किये गए जैसे फोकस को भी बदल दिया ठीक है अपने सारा फोकस ही चेंज कर दिया पहले फोकस था है अब फोकस बना दिया है हाउसोल से पहले क्या था जैसे हम देखते हैं कि अगर हम किसी परानी मूवी या ऐसी कोई चीज देंगे तो हम देखते हैं कि लाइन लगे हुई है एक नल लगा हुआ है महाँ पन लोग आना है अपने बालिटी अल्टी हो भर रहे हैं पर जा रहे यह है जल जीवन मिशन का फोकस कैपसिटी भी बड़ा दी गई है जो है ट्रेनिंग है इसके लए यह सब प्रोवाइट किये गए है कि वह यह पानी तो अब लेबल कराना ही पड़ेगा पानी नहीं है तो आप आगे जिंदी में करेंगे या पानी तो अब लेबल करा दो इ भीमन होंगी तो वीमन को इंसेटी आपकर कर रहे हैं इनेटिवरिशन की बात करें तो पर्फॉरूमेंस ग anderट भी मिल सकता है मोबाइल आप यसमें हम क्या कर्रहिए जल्दो है जलदुत नामी यह मिल एब जिसमें पानी को देख रहा है कहां पानी मिले है अच्छा यहां बात करें तो पहले हमने कौनकों से मिशन चलाए है पहले तो याद करने की जरूत नहीं है पोश्चन नहीं आ रहा है प्रिलिम से बढ़े गवाए पढ़ दो क्या चाह रहा है हमारा पढ़ने में एसे रेटे रूरल वाटर सप्लाइ प्रोग्राम 1972 से 73 के बीच में आया था फ है फिर यूटी इसमें 100 परसेंट टैप कनेक्शन मिल चुका है 100 परसेंट हर घर में पानी मिल रहा है गोवा अंदामंदिकोवार आइलेंड्स पुदुचेरी दादरा नागर हवेली दमंदियों और हर्याना में हमेशा पानी अब हर जगए मिल चुका है वाटम फाइव इ नहीं ढम से मिल फाया है तो हम सेंसस की बाद करेंगे सेंसस कि क्या है क्यों इस में हैं चलो जानते हैं सेंसस की बारे में पढ़ते हैं तो हमारा जो अभी का जनरल रेस्टरार जनरल सैंसे कमिश्चनल ऑफ इंडिया चार सालों के लिए पोसपोन कर दिया सैंसे समस अभी होना था लेकिन क्या है कि 2024 में ये सैंसेंड कोगा अभी पोस्पोन किया जैसा चल रहा है सिस्टम बैसा ही चलेगा ऐसा बोला गया है अब census की process को भी थोड़ा से समझ लेते हैं वैसे तो हमने कई बार इसको पढ़ भी लिया है लेकिन इसको समझते हैं तो census कौन कराता है तो दोखो 10 साल के बाद में census होना चाहिए लेकिन अगर कोई emergency आ जाती तो इ information provide करती है रेजिटरार जन्रल को कि क्या-क्या आदिस्टिटिव इनुटस यहां पर बदने हैं कितने नए हमने शहर बनाये कितने नए हमने डिस्टिक्स बनाये यह सब पहले से बताना पड़ेगा डिस्टिक्स का नंबर जो है वो चेंच हो चुका है 2022 में 736 डिस्टिक्स इं लोग इंडिया में हैny जाड़ा तर अगर हम इमेजिन करते हैं, इसका मतलब हिए नहीं कोई इसलिए चर्चा में रहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने अल्क विमन बैंच बनाई है, ठीक है ऐसा जब से अगर हम हिस्ट्री से देखते हुए आएं तो ऐसा तीसरी बार हुआ है कि पूरी बैंच एक बनाई गई है जिसमें सिर्फ और सिर्फ बीमन है ठीक है अभी तक तीसरी बार यह हुआ है पहले 2013 में हुआ था फिर 18 में और फिर 22 में ऐसा हुआ है कि All Women Judge जो ह उठाथे है trifना की रिप्टेंटेशन है और सबसे कम सिप्रीम कोरट है ठीक है पांच ऐसे हाइसे हाइव धर नहीं ठीक है सारे कोई जर्ट कैसे मेल है वही है ऐन्प यहां पर आपकी स्टेट्स है तो यहां पर डिना का मेगाले का मनी पूरा का यहां पर कोई फीमेल जर्ज है ही नहीं काफी कोशिस करनी है यहां पर हमें इंप्रूप्प्रूमेंट लानी ही जरूत है जो थार्ड women bench है यह क्या करेगा जो transfer petitions है matrimonial disputes के और bail matters के उसको यह देखेंगी ठीके supreme court के पास में only 3 women judge है supreme court में सिर्फ 3 women judge है समझ रहे हो कितनी जादा अभी कोशिश करनी है मैनत करनी जरूत है इतने सारे judge ठीक है supreme court में बता कितने judge जो होते हैं इतने जो होते हैं इतने इतने होते हैं बताना तुझ रहा राइट तो इसमें कितने हैं कितनी बीमन है only 3 तो दोच लो कितनी हमें जरूरत है अभी improvement करने की ठीक है condition कितनी सधालने जरूत है section 497 की बात करते है IPC की तो supreme court ने अभी clarification दिया है 2018 की judgment में कि armed forces जो है वो action ले सकते हैं officers जो adulterous act कर रहे हैं उनके against में तो इसमें clarification supreme court ने दिया है 2018 में जो judgment हुआ था उसमें adultery को decriminalized कर दिया गया था लेकिन अभी इन्हों निकाए कि armed forces में action ले सकते हैं ठीक है कि जो judicial forums हैं उनके पास में भी power है कि वो किसी भी शादी को dissolve करने की permission दे और कोई भी नहीं देगा ठीक है ऐसा भी यहाँ बार बताया गया है बात करते हैं ग्रामीन उद्यमी प्रोग्राम की तो ministry of skill development और entrepreneurship की जो यह ministry है इन्होंने 200 travel women है उनको facility प्रोवाइट की है किसके अंडर ग्रामीन उद्यमी प्रोग्राम की अंडर इस program के अंडर जो है skills प्रोवाइट की जाएंगी entrepreneurship की अपर के अपनी जो financially जो weak है जिसके विए से उनकी जो living standard वहाँ पूर है उसको वह सुधारेंगी साथ ही साथ में हमारे country के लिए भी contribution वह कर पाएंगी ठीक है children identity and right to privacy के अगर हम बात करें तो supreme court ने कहा है कि children का यह हक नहीं है कि वह legitimacy questions जो है privacy right के लिए वो इसमें उनके right यह नहीं आता ठीक है कि genetic information वह बहुत ही personal होती है intimate होती है आप DNA test करवा सकते हैं ऐसा भी बताये लेकिन वह DNA test ऐसा नहीं है कि आपका मनु अचल भई आज DNA test होगा ऐसा नहीं कर सकते बहुत ही last resort में DNA test होगा क्योंकि यह जो genetic information वह बहुत ही personal होती है हर किसी का हग है कि वह अपनी privacy को अपने पास र हीनियस बहुत ही जड़ा शर्मना क्राइम करा है लेकिन वह क्राइम करा है किसी बच्चे ने जो अभी अडल्ट नहीं है बट उसने क्राइम तो ऐसा कर दिया है जो अडल्ट भी नहीं कर सकें तो ऐसे बच्चों को हम क्या करेंगे क्या हम उनको अडल्ट की तरह punishment दे पाए हैं अगर उनने कोई हीनियस क्राइम किया है तो नेक्स से वर्ड शोचल डिपोर्ट दोजारते इस लीविंग नो वन बहाइंड इन एजिंग वर्ड इसको पब्लिश किस ने किया है यह एक फ्रेमबर्क बनाती है जो फ्रेमबर्क है मैडरेट इंटरनेशल प्लान ऑफ एक तीस सालों में यह कितना हो जाएंगे वही 100 हो जाएंगे ठीक है सबसे जादा कहां पर होंगे सबसे जादा नौर्थ नदन अफ्रिका में बस्तन एजिया में सब सहारन अफ्रिका में यह जो है फास्टेस ग्रोथ होगी विम्ष यह वही पहली है कि हम किसी कोल निकाल रहे हैं लेकिन हम बहुती नैरो टरन से बना रहे हैं बहुत ही पहला घुझ महीं लुच्छे उसमें गुजगुज क्या रहे है पुल को माइन कर रहे हैं। कभी होता है कि तनल जो है वो कॉलाप्स हो गई कभी कुछ हो जाता है इस वज़े से क्या होता है कि ये जो है बच्चे उनकी डेथ हो जाती है और ये जातर मेगाले में होता है और बच्चे जो है उनकी डेथ क्यों करवाएं राइट उनकी उनकी वो राइट टू लाइफ है इसलिए यहां पर कोट जो है बार-बार इसको मना करती है कि यह रैटोल माइनिंग नहीं करना चाहिए इसके लिए कई सारे पैन भी लगाए गए है ठीक है मैनोल स्केविंजिंग को हम अलेडी बहुत अच्छे से पहले शोचल इस्यूज में पढ़ चुक है पीटी 365 में लेकिन आपन न्यूज में तो इसको भी हम पढ़ते हैं किरला पहली असी इस्टेट बन चुकी है कंट्री में जो कि रोवाटिक टेक्नलोजी का यूज करेंग सफाई के सफांग यह कौन करेंगा के ला में रोगोट करेंगे रोबॉटट है किस मंजर का लगे सेंसर्स मी लगे हैं जो कि हांफुल गैसिस को भी ट्रैक करते रहेंगे नेक्स्ट बात करें लोकुर कमिशन की 1965 में कमिशन आई है तो एक्सपर्स ने कहा है कि जो ऑफिसर जनरल हैं इंडिया के उनको वह आफसलीट क्राइटेरिया को फॉलो कर रहे हैं जो कि लोकुर क कराने के लिए नए क्राइटेरिय यूजी करना चाहिए लोको कमिटी जो क्रातर ईता इसा इसमें कहा गया जो लोको में यह इसने क्या इत्रेंट होने चाहिए जही कón dat चाईंग दूसरी एकुनाविक एट्यूर्ट यह निई चाहिए इस्तोरिकल जग्रफिकल आईसोलेशन होना चाहिए यह नया राइटेरिया है, फिर जादु ही पिटारा, जादी पिटारा क्या है, जादी पिटारा एक लर्रिनिंग टेकनिकल मैटीरियल है, ठीक है, यह प्लेवेंग फुर्ट्स भी है अब बात करते हैं परक काफी इंपोर्टेंट है इसको पढ़ना जरूरी है तो अभी क्या है परक को बनाने के लिए बिट जो थी 1813 कंट्री में उसमें यह जीत गई है हमारे जो टेस्टिग सर्विची से वह जीत गई थीक है परक जो है यह national education policy 2020 का ही एक part है जिसमें इसको हमने launch किया कि किस तरीके से new जो हमारी policy है इसको education policy को implement कर पाएंगे यह जो है norms बनाएगा standards बनाएगा guidelines बनाएगा कैसे जो है students को हम assess करेंगे evaluate करेंगे यह सब काम परक में होगा ठीक काउंट कैसे कैसे assessments होंगे तो large scale assessments होगा school based होगा और examination form में भी हम इनको assess करेंगे नेक्स बात करते है school health and wellness program की तो लगबक तीन सालों के बाद में इसको implement कर रहे हुए तीन साल हो चुक है इसमें क्या हुआ 50% ही uptake हो पाया है कभी हम देखे तो अभी ज्यादा कुछ improvement देखने को मिला नहीं है इसको आईश्वार भारत program के अंदर हम लेकर आये थे implement किया गया सरकारी school में और ऐसे school जिनको सरकार help कर रही है ठीक है higher education financing agency हेफा इसकी बात कर रहे तो यहां पर government की targets है कि हमें एक लाग करोड जो है वो mobilize करना है 2022 तक इसमें यह जो है पूरा नहीं हो पाया है वादा ठीक है हेफा की बात कर रहे तो हेफा 2017 में लेकर हम आये थे joint venture अमनिस्टी ओफ एजुकेशन और कैनरा बैंक का यह globally जो top ranking institutions हैं उनकी रैंकिंग प्रोवाइट करना चाहते थे नेक्स्ट है national assessment and accreditation council इन्होंने नया benchmark जो है वो इस किया है ठीक है यह benchmark है यह इसके सीक्रेट लेजर जो है जिसमें में स्कोर्स दिये जाएंगे अबोर्स दिये जाएंगे उसके लिए बनाया गया है यह बैरमीटर की तरह काम करेगा कौन से institution में कितना क्या काम हो रहे है यह सब मेजर करेगा यह जो है 1994 में बनाया गया था इसके headquarter बैंगले रू में है UGC के अंडर यह आता है यह क्या करता है कि जो आपके higher education है उसको define करता है उसको देखता है कैसे क्या चल ला है काम और काम को monitor करता है grading भी करता है साथ ही साथ इसको SSB करता है certify भी करता है फिर स्वेम की बात करें तो 2.4 करोर enrollments हुए है स्वेम में ठीक है तो स्वेम जो है अधर जो e-learning platform उससे काफी अच्छा कर रहा है स्वेम क्या है यह लगवक 300 high quality massive open online courses को provide करता है अकाडमिशन से लेकर top ranked institution ने इसको जो है develop किया है और यह free of cost यहाँ पर courses available है यह learning system है जो की formalized teaching पर waste है लेकिन आपर electronic resources की help की जाई e-learning में स्वेम का काफी बड़ा नाम है mission अंतियोदर survey की बात करें तो यहाँ पर इसको ministry of rural development ने और जो ministry of पंचायती राजे इसने इसको launch किया है यहाँ पर जो अलग-अलग developmental schemes है rural areas में उसमें क्या काम हुआ है कैसा काम चल रहा है यह सब को access यहाँ पर किया 183 indicators और 216 data points cover करते हुए यहाँ पर questionnaire को बनाया गया है तेरा languages में यह बनाया गया है प्रजुला challenge की अगर हम बात करें तो इसको launch किया है ministry of rural development ने दिन द्याल अंतियोदर योजना national rural livelihood mission के अंडर इसको launch किया गया है इसका aim है कि हम idea solutions actions को invite कर रहे हैं जो कि rural economy को transform कर सके हम यहा बनाना चाते हैं उनकी living stylist को improvement करना चाते हैं इसी के साथ में हमाई जो दुनियादारी है social issues है उसको हमने पढ़ा है और अब हमें बहुत ही जादा confidence feel होता ही होगा क्योंकि हमने PT 365 social issues की complete की हमने updated material को भी पढ़ लिया है अब तो कोई भी question आए हम उसको tackle कर ही लेंगे अगर ऐ चैनल को देखकर वीडियो को देखकर खुदको और अपडेट बना पाएं और अपने ट्रीलियम्स में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर पाएं